मैं मैं कान पकड़ ली, मैं इन लोगों के साथ में कभी भी नहीं काम करूंगी।
अच्छा, कभी भी इनके साथ काम
जिंदगी में कभी भी नहीं। कितना भी ये फेमस हो जाए, कुछ भी बन जाए, मैं इनके साथ में काम करना पसंद नहीं करूँगी। कोई भी कुछ भी करता है, मुझे मुझे कुछ भी होता उसका जिम्मेदार सीता ही होगा।
तो जो वो बता रहे हैं कि जिसे ये भाई बोलती है वो उसका पति है, तो
नहीं, अपने भाई को कोई पति बना सकता है? बहनों को और माँ को गालियाँ दे रहे थे बहुत ज़्यादा।
ये दोनों ही?
हाँ, एक लाख रुपए मैंने खाया, ये ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं खुद जॉब करती हूँ, गाली दे के वीडियो बनाया, पीते हैं और पीने के बाद में वीडियो ही बनाते हैं। बोले नहीं करूँगा, कसम खाया मंदिर में जाके। उनके दो बेटे हैं, बेटों को भी कसम खाया मैंने वीडियो बनाने।
मतलब शेर की कहने पर आपने जॉब छोड़ दी?
हाँ,
काम भी कराया और पैसे ना दिए।
हाँ, मैं उनके साथ में काम किया, उन्होंने पैसा नहीं दिया, ये गलत बात है। बहुत बढ़िया। शादी से पहले ही पैदा कर लिया था या शादी के बाद में? तो पहले पोस्ट कार्ड में मेरी शादी नहीं हुई थी, अब दूसरा पोस्ट कार्ड किया तो मेरी शादी भी हो गई।
नमस्कार दोस्तों, मैं Anoop chahal आपके अपने पॉडकास्ट FARIDABad ROCKERS में, और जो आज के हमारे गेस्ट हैं भाई वो आरोपों से घिरे हुए, जो बार बार उन्हें पोक किया जा रहा है, तो उनका नाम है
Sherni कहते हैं।
Sherni कहते हैं, बहुत बढ़िया। तो मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये रहेगा कि आप सोशल मीडिया पे कैसे आए?
मैं जॉब करती हूँ और जो शेर चीता हैं उनके बुआ के लड़के वो भी जॉब करते हैं हाँ, हम एक ही कंपनी में जॉब करते हैं।
आपके साथ?
तो उस टाइम पे ना मेरे पास फ़ोन था, कुछ भी नहीं था, मैं कीपैड फ़ोन चलाती थी। तो उनके बुआ के लड़के बोले कि आप वो जानती हो मेरे भैया को फेमस हो गए हैं। मैंने कहा मैं नहीं जानती क्योंकि मैं फ़ोन नहीं चलाती थी तो मुझे नहीं पता था इस बारे में। तो उन्होंने दिखाया और बोला कि देखो ये फेमस हो गए हैं और हम इन्हें बुला रहे हैं। मैंने कहा अच्छी बात है, बस ये सब मतलब कोई बात नहीं हुई मेरे। मैंने कहा फेमस हो रहा है अच्छी बात है, मेरा उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। तो एक दिन आए होंगे, फिर मेरे घर पे लेके आए अचानक, नहीं बताया ना कुछ भी, और अचानक मेरे घर पे आके बोले कि ये हैं। तो मैंने उनको नाश्ता पानी जैसा है, जैसी हूँ मैं जैसा जो है कुछ भी जब मैंने करवाया हाँ, मैंने करवा के फिर उन्होंने ये बोला कि एक वीडियो बनाना है हमारे साथ।
उनका, उनका welcome किया।
तो मैंने कहा, बोले कि फेमस है, तो मैंने बोला चलो एक वीडियो बना लेते हो। तो मैंने बोला उनसे कि मुझे बोलना क्या है क्योंकि इस बारे में मुझे पता नहीं है कुछ। तो उन्होंने बोला कि तुम Sherni बोल देना उनकी आईडी पे।
Sherni बोल देना।
हाँ, बोलना है कि Sherni बोल देना। तो जब उन्होंने वीडियो बन, बनाया था तो मैंने बोला कि Sherni कहते हैं।
अच्छा, डायलॉग मार के दिखा दो पूरा ये।
उसी चीज
हाँ हाँ,
Sherni कहते हैं।
हाँ, Sherni कहते हैं, बहुत बढ़िया। फिर जी
इसी शेर बोले कि ये Sherni बोल देना और कुछ नहीं करना है तुम्हें। मैंने कहा ठीक है। हाँ मैं Sherni बोल दिया और वो वीडियो बना के ले गए और कब पोस्ट करा ये तो मुझे नहीं पता। बोले कि आपकी वीडियो सुबह को बोल रहे हैं, मैं जॉब पे चली गई और फ़ोन करा कि आपकी वीडियो मिलन पे जा रही है और आप मेरे साथ में वीडियो बनाओगी? मैंने बोला नहीं बनाऊंगी।
किसने बोला ये बात?
चीता ने, हाँ, बोले कि आप मेरे साथ में वीडियो बनाओगी?
चीता ने। हम्म।
मैंने बोला नहीं, मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी।
हम्म।
तो वो दो तीन बार फ़ोन करा कि वीडियो बनाने के लिए, बोले कि शेर तुम्हारे ऊपर एक डायलॉग मार दिया है, कमेंट किया है, तो इसलिए एक शाम को वीडियो बनाना है मुझे।
हम्म।
तो मैंने तो मना कर दिया, फिर भी नहीं माने, मतलब कि उनके बुआ के लड़के आए और फिर वो आए घर पे आके, फिर पहले तो फ़ोन पे बात करते रहे, फिर सीधे घर पे आ गए।
हम्म। फिर सीधा घर आ गए।
मैंने मना करने के बाद भी घर पे आने के बाद में बोले कि वीडियो बना लो एक, तो मैंने दो तीन वीडियो उन्होंने बना के इकट्ठे करके रख लिया है, फिर अपना वो एक एक करके छोड़ते रहे। फिर मैंने मना कर दिया वीडियो बनाने के लिए।
ओके, इस तरीके से आप धीरे धीरे करके सोशल मीडिया पर आए।
हाँ,
आपके परिवार में कौन कौन है?
मेरे परिवार में मेरी मम्मी है और मेरे एक भाई है छोटा और बहन है मैं।
बहुत बढ़िया। तो आप पे ना शेर आया था हमारे पॉडकास्ट में, एक आरोप लगाया कि आपने उसके एक लाख रुपए खाए हैं।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, ये सब झूठ है। एक लाख रुपए मैंने खाया, ये ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं खुद जॉब करती हूँ और मैं खुद अपना घर चला रही हूँ। मेरे पापा नहीं है और मैं जॉब करके चला रही हूँ। वो तो शेर तो अभी आ गए, क्या पहले भी शेर मेरा घर चला रहा था?
हम्म।
नहीं चला रहा था ना, मैं ही चला रही थी। क्योंकि भाई मेरे ऊपर इतना जिम्मेदारी है, बोझ है, तो मैं अपना घर चला रही। कोई एक लाख रुपए दे देगा? ऐसा नहीं देगा। एक लाख रुपए उनके पास होते ना तो ऐसे ही नहीं घूम रहे होते।
अच्छा, अगर एक लाख उनके पास होते तो वे
उनके पास होते तो ये ऐसे नहीं घूम रहे होते जितना ये झूठ बोलते हैं। ये सब गलत है, ये सब झूठ है कि एक लाख रुपए दिया है, नहीं मुझे कोई पैसा नहीं दिया है।
तो चलो ठीक है, आप मना कर रहे हो, वो कहने लग रहा है, या तो ये सच्चाई उनको पता है या फिर आपको पता है इस बार।
नहीं, मैं तो यही कहूँगी कि जैसे अगली बार पोस्ट कार्ड हुआ था तो चीता आया था, शेर आया था, तो उस जगह में मुझे भी बुलाना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
मैं दूध का दूध पानी का पानी करती, कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है।
तो आपका कहने का मतलब अगर अब की बार पॉडकास्ट करें तो वे आए तो आपको ज़रूर बुलाएं।
बिल्कुल, आप अगली बार पोस्ट कार्ड करें और चीता और शेर को बुलाया जा रहा है तो मुझे भी बुलाया जाए, मैं दूध का दूध पानी का पानी कर दूंगी कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है, सब पता चल जाएगा।
तो एक तरीके से बहुत बढ़िया। तो एक तरीके से सीधा चैलेंज है कि आमने सामने बैठो, वैसे बात मत बनाओ पीछे तक।
हाँ, शेर चीता यो दिखावा करते हैं ना कि लड़ाई झगड़ा होता है घर पे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ना ही तो कहीं लड़ना झगड़ना कुछ भी नहीं है। ये घर में जाके खूब आराम से रहते हैं और खूब यहाँ पे बोलते हैं कि पब्लिक को हमें कुछ दिखाना है, नया कुछ दिखाना है, ऐसे बोलते हैं कि तो वो लड़ाई झगड़ा यहाँ पे आके कि कहीं भी पोस्ट कार्ड होता है तो लड़ाई झगड़ा दिखाते हैं कि मैं बहुत इतना मेरे घर पे लड़ाई होती है, पहले से भी लड़ाइयाँ चलती हैं, कहेंगे कि उसने कर्ज ले लिया, उसके पापा का कर्ज है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये यहाँ पे आके दिखावा करते हैं, पब्लिक को पागल बनाते हैं, बोलते हैं कि पब्लिक को ऐसा दिखाऊंगा उनको मज़ा आता है, तभी तो हमें फॉलो करेंगे, तभी तो हमें आगे बढ़ाएंगे। और Sherr जो ना इतना सीधा बन के दिखाता है, सीधा बन के बैठ जाता है, शकल जो इतनी इसकी मासूम सी लगती है ना, बैठ जाता है एकदम चुपचाप सा, वो सबसे ज़्यादा तेज है। बहुत ज़्यादा वो पागल बनाना कोशिश करता है पब्लिक को, कितना मैं पागल बना, पागल तो बहुत बनाया है पब्लिक को, पर पब्लिक क्या जान रही है, पब्लिक देखने थोड़ी आती है यहाँ पे। पब्लिक तो जो उसमें दिखेगा वीडियो में वही मानेगी। बोलते हैं कि मैं पन, हाँ ये बोला था कि प्रखंड में कि मैं पंद्रह लाख एक लाख पता नहीं कितने कि मैंने खर्चे करे हैं एल्विश के ना मिलने के लिए, पता नहीं किस बात के, ऐसे ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब झूठ है। मैं तो यही कहती हूँ मेरे सामने पोस्ट कार्ड हो एक बार उनके साथ में, फिर मैं बताऊँगी क्या सच है क्या झूठ है। जो बोलते हैं कि एल्विश भाई मेरा यूट्यूब चैनल खुलवाएंगे, उस ये झूठ है, क्योंकि दो बार पहले खोल चुके हैं और फिर डिलीट भी कर चुके हैं। और नाम बोलते रहते हैं कि एल्विश भाई मेरा यूट्यूब चैनल खुलवाएंगे, वो बोलेंगे जब भी मैं यूट्यूब चैनल बनाऊंगा। ये सब झूठ है, पहले बना चुके हैं फिर डिलीट कर दिया, फिर बनाया, फिर डिलीट कर दिया है, ऐसा कर चुके हैं। पर ये बोलते हैं कि अब अब ये उनके नाम से अब फेमस हो चुके हैं, भाई अब Sherni के नाम से फेमस हो चुके हैं, सब कुछ कपड़े फाड़ लिए, वो भी ट्रेंड चला गया, तो अब कुछ नहीं मिल रहा है उन्हें, तो वो सोचे कि उनके नाम से, एल्विश भाई के नाम से और लेके फेमस हो जाएं, ये बोल के कि हाँ जब वो एल्विश भाई बोलेंगे यूट्यूब चैनल खुलवाने के लिए जब ही मैं खोलूँगा, इसी नाम से वो फेमस होना चाह रहे हैं।
ठीक है जी, तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि जैसे अभी आपने बताया कि चीता आपको लेकर आया था सोशल मीडिया पे, तो चीता का ये कहना था कि आप चीता को छोड़ के ना शेर के साथ भग गए।
हाँ जी। नहीं, मैंने उसके साथ में छः सात दिन तक काम किया और उन्होंने बात ये थी कि गाली दे के वीडियो बनाया, पीते हैं और पीने के बाद में वीडियो ही बनाते हैं,
हम्म। चीता पहले,
पीते हैं, पीने के बाद में वीडियो ही बनाते हैं, पहले पी लेते हैं फिर उसके बाद में ही वीडियो बनाते हैं, और वीडियो बनाते हैं तो गाली देते हैं वीडियो में। मैंने उनसे बोला भी कि आप वो, मैं हूँ आपके साथ में, लड़की हूँ और गाली दे के वीडियो मत बनाओ, तो बोले कि ठीक है मैं नहीं बनाऊँगा। और दूसरे दिन तो रुक गए, तीसरे दिन फिर वीडियो में गाली दिया और पी के बनाया। इस वजह से थोड़ा बदतमीजी से उन्होंने बोला मेरे से, इस वजह से मैं हट गई।
ओके, फिर आप शेर के साथ चले गए।
मैं शेर के साथ नहीं, फिर मैं अपना जॉब करने लग गई।
हम्म।
काफ़ी टाइम पे ना मेरी शेर से कोई बात थी ना कुछ भी। और फिर उन्हीं का जो बुआ का लड़का था जो पहले मिलाया था, वही मैं जॉब गई थी, तो डायरेक्ट मेरे जॉब के मतलब जहाँ पे कंपनी है उन्हें तो पता रहता है कि मैं कहाँ जॉब कर रही हूँ, क्योंकि वो जॉब, तो वो वहीं पे मेरे कंपनी के बाहर ही लेके आ गए।
हम्म।
शेर को।
हाँ, शेर को लेके आ गए। शेर ने बोला कि आप मेरे साथ में काम करोगी, मैं धोखा नहीं दूंगा आपको। और चीता तो है ही धोखेबाज, धोखा देता है, मेरे घर में गद्दारी करा है, मेरे साथ में गद्दारी करा है। तो मुझे उससे मतलब नहीं कि तुम्हारे घर में क्या किया क्या नहीं करा, मुझे उससे मतलब नहीं है। बोले कि मैं आपको पैसे दूंगा, आप मेरे साथ में काम करो। मैंने कहा पैसों की ज़रूरत नहीं है, जॉब तो मैं खुद ही करती हूँ, बट जो है कि गद्दारी मत करना, जैसे धोखा मत देना हमारे साथ।
हम्म, धोखा मत देना।
बोले नहीं करूँगा, कसम खाया मंदिर में जाके। अब उनके दो बेटे हैं, बेटों को भी कसम खाया उन्होंने कि आप मेरे साथ में वीडियो बना लो और मैं धोखा नहीं दूंगा। वो तो है ही है घर में गद्दार, हमारे घर से हमारे घर वालों के साथ में करा, हमारे पापा के साथ में करा। तो मैंने कहा उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। हाँ, मैं सुनती रही उनकी बातें, पर मुझे कोई ऐसा नहीं था। तो वो बोले कि मैं आपको पैसे दूंगा और बहुत मतलब कसम वगैरह खाई अपने बेटों की, बच्चों की, कि नहीं दूंगा, क्योंकि भाई एक से धोखा मिल चुका था, इसलिए मैंने बोला कि मैं काम नहीं करूँगी, मैं तो मना ही कर रही थी।
तो आप फिर जॉब छोड़ के गए थे उनके पास या फिर
हाँ, मैं जॉब छोड़ के फिर मैं गई थी वीडियो बनाने के लिए।
मतलब शेर की कहने पर आपने जॉब छोड़ दी?
हाँ, उनके बुआ के लड़के ने, मगर मतलब एक घंटे के लिए मैंने जॉब छोड़ा था उस टाइम पे।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, वो गेट के, मेरी जॉब के बाहर पार्क है ऐसे ही नॉर्मल, तो वहाँ पे आए थे, वहीं पे जॉब मतलब छोड़ के मैं एक घंटे के लिए और वीडियो वगैरह बना के फिर मैं अपनी जॉब पे चली गई थी। हाँ, फिर वो वीडियो बना के चले गए कि हाँ तुम, उन्होंने बोला कि तुम वीडियो बनाओगी, तो बहुत ज़्यादा बोलने के बाद में मैंने बोला कि चलो एक बार देख लेते हैं इनके साथ भी वीडियो बना के, तो मैं फिर इनके साथ में वीडियो बनाने लग गई।
बनाने लगे।
हाँ, फिर ये कसम वसम बहुत खाते थे और इनके गांव की इधर मैं आती थी तो मंदिर है इनके गांव के बाहर, तो वहाँ पे कसम खाया, कह रहे कि स्टाम्प पेपर पे लिख लो और मैं आपको धोखा नहीं दूंगा। मैंने बोला ठीक है। मैंने कहा जब अगला बंदा इतना बोल रहा है कि स्टाम्प पेपर पे लिख लो कि बच्चों की कसम खा रहा है, तो मैंने कहा बच्चों से ज़्यादा तो कुछ है ही नहीं।
हम्म।
हाँ, तो उन्हें अपने दो बेटों की कसम खाया और मंदिर में हाथ धर के कसम खाया। तो मैंने कहा जब इतना इंसान कर रहा है तो धोखा थोड़ी दे सकता है।
तो अभी Sherr ने आपको अपनी टीम से निकाला या आपने छोड़ा?
देखो ये तो सबको पता है कि टीम में किसने निकाला नहीं पता होगा कि निकाला तो सबको पता है कि उसको मतलब गौर करना चाहिए।
उसी ने निकाला है।
हाँ, क्योंकि उसने क्या बोला था, पहले हम लोग वीडियो बनाते थे तो बीच बीच में शाम को टाइम पे ना वो बोलते थे कि अब मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, मैं सिंदूक में फ़ोन उठा के रख दूंगा, मतलब कि ऐसे चिड़चिड़ाने लगते थे। तो मैं उनसे ये बोलती थी कि भैया क्या हो गया है आपको, आपको वीडियो बनाना है तो बताओ, नहीं वीडियो बनाना है तो मैं मेरा टाइम मत बर्बाद करो क्योंकि मेरी फैमिली है।
हम्म।
बोले कि ऐसे चिड़चिड़ाते थे, फिर बोलते थे कि मुझे नहीं वीडियो बनाना, तो मैं अपना जॉब में चली जाती थी। फिर बोलते दूसरे दिन कि Sherni आ जाओ, वीडियो बनाना है, बहुत ये करना है वो करना है, बहुत सारे ड्रामे करते थे। तो मैं उनकी एक बार सुनेगा इंसान, दो बार सुनेगा, तीन बार सुनेगा, कब तक सुनता रहेगा। फिर उनसे मैंने एक बार मना कर दिया कि मैं नहीं आऊँगी, अगर आपने ऐसा बोला और ऐसा करोगे तो मैं फिर वीडियो नहीं बनाऊँगी। तो फिर ये बोले कि चल अच्छा गलती हो गई है और मैं बोल देता हूँ, गुस्सा आ जाता है मुझे। तो मैंने कहा ठीक है। फिर एक दिन ये बोलने लगे कि, कि इंस्टा पे कोई लड़की नहीं आएगी अब, बोला आपने उस वीडियो देखा होगा।
हम्म। देखा मैंने।
तो फिर इस ये सब बोलने के बाद कि INSTAGRAM पे अब कोई लड़की नहीं आएगी, मैं अकेले वीडियो बनाऊंगा। फिर उसको सुबह से बोलने लग गए कि Sherni मेरे पास आ जाओ वीडियो बनाने के लिए, पब्लिक क्या कहेगी कि पहले मना कर देता है और फिर ये चली जाती है।
चली जाती है कि ये, ये इसे ज़्यादा लालसा है उसमें जाने की।
हाँ, तो इसलिए फिर मैंने मना कर दिया था कि नहीं मैं नहीं जाऊंगी, क्योंकि भाई मुझे फैमिली देखनी है अपनी।
तो मेरा अगला क्वेश्चन ये है कि देखो शेर भी मेरे पॉडकास्ट में आया, चीता भी, तो चीता ने भी ये बोला है कि आपने उसके दस हज़ार रुपये खाए हैं,
जी नहीं, मैं चीता के ना तो मैं शेर के खाए, किसी के पैसे मैंने नहीं लिए हैं। उन्होंने ये बोला है कि आप जॉब छोड़ दो, मैं आपको दस हज़ार रुपये दूंगा, चीता ने बोला था। तो मैंने बोला कि जब आप दस हज़ार रुपये दोगे और मैं फिर भी हाँ जॉब छोड़ूंगी।
जॉब छोड़ दूंगी।
बोले कि पहले तो उन्होंने बोला कि जॉब छोड़ दो आप, ये ऐसा है कि वीडियो बनाना है तो जॉब छोड़ दो। तो मैंने कहा वीडियो बनाने में तो मुझे कुछ मिल नहीं रहा है और फिर मुझे फैमिली चलानी है, मैं जॉब नहीं छोड़ सकती हूँ।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि तब मैं दस हज़ार रुपये दूंगा। मैंने कहा ठीक है दस हज़ार रुपये दोगे आप तो मैं वीडियो बना लेती हूँ, क्योंकि मेरे हाँ मैं जॉब छोड़ दूँगी और मुझे क्योंकि भाई मुझे फैमिली चलानी है, भाई मेरे ऊपर जिम्मेदारी है तो मुझे तो करना पड़ेगा, क्योंकि जॉब करूँगी तो मुझे वहाँ पे करना तो पड़ेगा ही।
और जॉब छोड़ दूंगी। हाँ। हम्म।
तो उन्होंने बोला कि ठीक है मैं दस हज़ार रुपये दूंगा। मैं उनके साथ में काम किया और काम करने के बाद कोई पैसा नहीं दिया।
हम्म। अच्छा, का, काम भी कराया और पैसे ना दिए।
उसी बात मैंने उन हाँ मैं उनके साथ में काम किया, उन्होंने पैसा नहीं दिया, ये गलत बात है भाई। मेरे ऊपर जिम्मेदारी है, मुझे मेरी फैमिली मुझे चलाना पड़ता है। ये एक तो मेरी जॉब छुड़वा दिया और फिर ऊपर से मैं जो पैसा नहीं दिया और ये बोल रहे हैं कि मैंने दस हज़ार रुपये दिया है, ये गलत है।
उन्होंने ना हमारे पॉडकास्ट में, मैंने हालांकि वो कॉल रिकॉर्डिंग नहीं सुनाई, लेकिन आपकी एक रिकॉर्डिंग सुनाई उन्होंने कि अब भाई मैं पुलिस में कंप्लेंट कर दूंगी तुम्हारी, अब वगैरह वगैरह आपने कुछ बोला था। तो मैंने अपने पॉडकास्ट में वो क्लिप काट दी थी क्योंकि मैं नहीं चाह रहा था कि भाई वो चीज़ सामने आए। लेकिन अगर मैं मुँह ते बता रहा हूँ तो अगर आप कुछ कहना चाहते हो इस बारे में कि आपकी जो कॉल रिकॉर्डिंग है जो सुनी है पुलिस को लेके कि पुलिस में तुम्हारी रिपोर्ट कर दूंगी, वो क्या है उस बारे में सच्चाई?
ये बात तो सही है, मैंने बोला था। बट क्यों बोला था, बात ये थी कि जब मैंने चीता के साथ में वीडियो बनाने के लिए मैंने छोड़ दिया था, तो शेर के साथ में जैसे मैंने वीडियो बनाया तो मुझे बहुत धमकाया था चीता ने, हाँ कि तुम शेर के साथ में क्यों वीडियो बनाई हो, मेरे घर पे जा जा के धमकाया था।
तो मैंने कहा, मैं थोड़ा सा डर गई थी, पर मैंने कहा आज मैं डर जाऊंगी तो ये मुझे ऐसी परेशान करते रहेंगे, क्योंकि मेरी फैमिली में तो कोई है नहीं। अब भाई मुझे तो अपनी फैमिली चलाना है, मुझे इन चीज़ों में ज़्यादा पढ़ना नहीं है, इसीलिए मैं एक दो बार कुछ नहीं बोली। फिर उन्होंने ज़्यादा ही जब परेशान करने कि वीडियो मत बनाओ मत बनाओ, तो जब मैं इतना आगे बढ़ गई तो मैं सोच रही थी कि अब इतना सब कुछ सुन रही हूँ सबकी पब्लिक की, तो मैंने कहा मैं वीडियो बनाऊंगी, तुम देखो क्या करोगे, कब तक मना करो।
क्या करोगे
तो इन्होंने आके बोले बहुत ज़्यादा गाली गलौज मेरे भाई, मैंने मुझे धमकाया तो मैंने अपने भाई को दिया फ़ोन, तो बहुत ज़्यादा गाली गलौज कर रहे थे। हाँ, बहुत गालियाँ दिया मेरी बहनों को और माँ को गालियाँ दे रहे थे बहुत ज़्यादा।
उनसे?
तो हाँ, चीता थे और जादू था और उनके साथ में एक लड़का और था।
ये दोनों ही? ओके।
फिर ये गाली देने के बाद में मुझे धमका रहे थे कि हमारे यहाँ फेज टू थाना पड़ता है, वहाँ पे बोले कि वहाँ पे आ जाओ तुम, बार बार मुझे धमका रहे थे बार बार कि जानते थे इसका कोई है नहीं, मैं जैसा कहूँगा वैसे धमकाऊंगा, जैसे ही करेगी वो।
हम्म।
तो बहुत ज़्यादा बहुत धमका धमका के मुझे बुलाया। तो फिर मैं और अपने भाई को लेके गई वहाँ पे। ये लोग आए थे कम से कम बारह बजे के टाइम पे रात में, हाँ बारह बजे रात में आए तीन लोग, और खूब पी के आए थे।
हम्म।
मैं वहाँ पे खड़ी रही। फिर इन्होंने काफ़ी मेरे भाई को गाली वाली देने लग गए और मेरे भाई ने बोला कि मुझे जो बोलना तो तुम मुझे बोल लो, मेरी माँ बहन को गाली मत दो।
हम्म।
तो बहुत ज़्यादा मतलब मारने का हाथ उठा दिया था।
इन्होंने
हाँ, तो मैं मजबूर थी क्योंकि कल को वो तो तीन थे, मेरे भाई को मार देते, कुछ भी करते, कोई भरोसा नहीं। और मैं वहाँ पे थी तो मुझे कुछ नहीं दिखा, तो मैंने उनसे यही बोला, पास में ही था तो मैं वहीं पे दौड़ के जाने लग गई थी थाने के अंदर।
थाने में।
हाँ, तो ये भगे थे।
हम्म। फिर भाग गए वहाँ से।
हाँ, ये फिर बाइक से बहुत तेज़ भाग गए थे, फिर नहीं आए थे।
ओके। तो अभी इन्होंने बताया कि जो आप अपना भाई बताते हो जिसे, वो आपके हस्बैंड है?
जी नहीं, पब्लिक देख रही है कि अब मतलब मैं हंस, मेरी शादी हो गई होती तो कुछ तो दिखता उसमें, फिर भी नहीं हुई है मेरी शादी।
अच्छा, आपकी अभी शादी नहीं हुई है, तो जो वो बता रहे हैं कि जिसे ये भाई बोलती है वही उसका पति है, तो
नहीं, अपने भाई को कोई पति बना सकता है? कौन बनाता है भाई? हमने तो नहीं देखा। ये झूठ है, झूठ है।
झूठ है।
ऐसा कोई नहीं है कि अपने पति को कोई भाई बना दे और भाई को कोई पति बना ले, ये गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
तो मेरा अगला क्वेश्चन है, क्या आप दोबारा Sherr के साथ काम करना चाहोगे?
नहीं तो मैं शेर के साथ काम करना चाहूँगी, ना तो चीता के साथ में, नहीं मैं तो नहीं काम करना चाहूँगी। मैं कान पकड़ ली, मैं इन लोगों के साथ में कभी भी नहीं काम करूँगी,
अच्छा, कभी भी इनके साथ काम ना करो।
ज़िंदगी में कभी भी नहीं। कितना भी ये फेमस हो जाए, कुछ भी बन जाए, मैं इनके साथ में काम करना पसंद नहीं करूँगी।
तो जैसे कि अभी आपने काफ़ी वीडियो बनाई इनके साथ और आप वर्किंग भी हो, जॉब करते हो, तो जहाँ पे आप जॉब करते हो वहाँ के लोग वो किस तरीके की बात करते हैं?
जी हाँ जी।
वो ये सब यही बोलते हैं कि ये तुम्हारे साथ में ऐसा ऐसा क्यों बोलते हैं, क्यों मतलब ऐसा बोलते हैं। कुछ लोग हैं जो मतलब बोलते हैं, नहीं तो वैसे ज़्यादा कुछ नहीं बोलते हैं, अच्छे से बोलते हैं।
अच्छा, अच्छे से बोलते हैं।
हाँ हाँ, अच्छे से बोल
कुछ टोंट भी मारते होंगे, पोक भी करते होंगे कि भाई यहीं रहेगी, आगे ना बढ़ पाई या कुछ ऐसे नहीं बोलते हैं।
नहीं, ऐसा नहीं कुछ भी बोलते हैं, नहीं।
तो मतलब जो तुम्हारी वर्किंग लाइफ है वो अच्छी है।
हाँ
तो जिस तरीके से ये शेर चीता या कुछ भी बोलते हैं आपके बारे में कि शेरनी लोमड़ी निकली या इस तरीके की, जो आपकी फैमिली है उनका क्या रिएक्ट रहता है, वो क्या कहते हैं?
हाँ। मेरी फैमिली है, मेरी फैमिली तो यही कहती है कि पहले जैसे कि मैं आगे बढ़ रही थी तो अच्छा लग रहा था, अब भी है ऊपर ये है कि उनको मतलब धमकाते हमका धमकाया है ना, तो इसलिए मम्मी ने बोला कि बेटा छोड़ दो ये सब कुछ सही नहीं है। ये आ हाँ, इस लाइन पे मत बढ़ो और हमारा तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला है, ये बेकार है।
अच्छा, इस लाइन में मत पढ़ तुम।
वो तो यही मना करती हैं क्योंकि धमकियाँ मिलती हैं इतना शेर चीतान की, तो क्या कर सकते हैं।
अच्छा, धमकी मिलती है शेर जीता है।
हाँ, धमकी मिलती है।
तो जिस तरीके से आपने एक टीम वर्क में काम किया, तो एक किसी एक को तो ज़्यादा सफलता मिले, दूसरे को कम मिले।
हम्म,
देखो एक टीम में आप भी थे और चीता, शेर, शेरनी तीनों थे, तो उनको ज़्यादा सफलता मिली, आपको कम मिली है, इस बारे में क्या कहना चाहोगे?
हाँ, मैं तो यही कहना चाहूँगी, ये तो पब्लिक है भाई, किसको क्या पसंद करती है वो तो उनके ऊपर है, पब्लिक के ऊपर, जिसको जो बात ज़्यादा पसंद करे तो यही कहेंगे।
पब्लिक। तो कोई भी मैसेज जो आप हमारी ऑडियंस को देना चाहते हो?
मैं ये कहूँगी कि जो चीता ने एक बार ये बोला था कि मैं भाग के आई हूँ, उसको भी मैं बोलना चाहती हूँ, ना ही तो मेरी शादी हुई है और ना ही तो मैं भाग के आई हूँ।
हम्म।
अगर यहाँ पे चीता और शेर होता तो मैं उनको बताती कि क्या सच है क्या झूठ है, दूध का दूध और पानी का पानी होती, किसकी शादी हुई है और किसकी शादी नहीं हुई है। जो चीता हमें बोलता है कि मैं भाग के आई हूँ, तो वो दिख रही हूँ मैं कि क्या भाग के आई हूँ कि क्या है, वो तो मेरी फैमिली वालों को पता है कि मैं कैसी हूँ, कैसी ज़िंदगी जी रही हूँ। और जो चीता जो भगा के लेके आया है उसके बारे में तो नहीं पता है ना किसी को, पब्लिक को, हाँ किसी को नहीं पता है।
चीता भगा के लगाया? अच्छा।
आपको अगले पोस्ट कार्ड में उम्र की बताया गया था कि मेरी उम्र कितनी है, सब उम्र के बारे में पूछ रहे थे, तो कितनी बताया था?
हम्म हम्म। हम मुझे तो शायद ध्यान ना है, लेकिन ऐसी बात चली थी।
हाँ, ऐसे भी चौबीस साल शायद तेईस साल बता रहा था, तेईस चौबीस के बीच में बता रहा था।
हाँ ऐसे कुछ, हाँ ऐसे कुछ बता रहे थे।
और उसका इसकी लड़की है एक अठारह साल की, चीता की।
किसकी बेटी है इसकी?
हाँ, बेटी है अठारह साल की और लड़का है पंद्रह साल का चीता का।
चीता के?
और एक लड़का है ऐसे ही दस साल का।
अच्छा,
चीता का दस साल का लड़का है। अगर ये साथ इतनी उम्र भी, चलो मैं मानती हूँ, चलो वो कहेगा मैं भगा के नहीं लाया हूँ, तो उसकी जो शादी हुई थी तो कब हुई थी उम्र के हिसाब से?
अगर अट्ठारह साल का है तो अट्ठारह साल की बच्ची है तो बड़ी तो बहुत ही।
हाँ हाँ, बहुत बड़ी है। शादी से पहले ही पैदा कर लिया था या शादी के बाद में?
और इसकी शादी को कितने साल हुए हैं?
चीता की ये तो नहीं पता है कि कब शादी हुई कि कब नहीं।
हाँ, लेकिन अट्ठारह साल की लड़की है
अठारह साल की लड़की है, क्योंकि मुझे जब पता चला था, जब मैं वीडियो बनाने जाती थी तो शेर के यहाँ घर पे जाती थी, चीता के घर पे बैठते थे जाके, जैसे बातें होती थी, तो फिर चीता ने बताया था, हाँ हाँ, कि उनकी फैमिली वाले उन चीता को पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि वो भगा के लेके आए हैं, उसके तीन बच्चे हैं, इस वजह से पसंद नहीं करते हैं।
कि ये लड़की है मेरी।
उनके मम्मी पापा अलग रहते हैं और वो चीता अपनी फैमिली को लेके रहता है, उसी वजह से उसके पापा मम्मी हैं जो उनके साथ नहीं देते हैं।
ओके,
पीठ पीछे तो कोई भी बोल देता है, हम तो यही कहते हैं कि शेर चीता पीठ पीछे तो बोल के बोल के चले गए, अगर मेरे सामने आके बोल के दिखाओ तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो हम बताएंगे दूध का दूध पानी का पानी क्या होता है, सच क्या है झूठ क्या है, हमारे सामने बोल के दिखाओ। पीठ पीछे तो बोल के चले जाते, बहुत चले जाते हैं, सामने बोल के दिखाओ। पर हाँ, मैं उनसे हाथ जोड़ के सभी से यही कहूँगी कि अगर किसी के साथ में काम कर रहे हो, कोई भी लड़की है <laughs> INSTAGRAM की फैमिली से जो भी लड़की है, किसी लड़के के साथ में, किसी भी के साथ में काम कर रही है, तो सोच समझ के करना, होशियारी से करना, ऐसे आंख मीच के विश्वास मत करना, भरोसा मत करना कि जैसा हमारे साथ में हुआ तुम्हारे साथ में ना हो।
किससे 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 कहोगे? तो Sherni ने बहुत अच्छा मैसेज दिया है कि भाई अगर किसी पे विश्वास करो तो विश्वास करना, लेकिन अंधा विश्वास मत करना, क्योंकि कहीं विश्वासघात ना हो जाए। तो चलो लड़कियों को बहुत अच्छा मैसेज है। अपनी INSTAGRAM आईडी बता दो एक बार।
मेरी INSTAGRAM आईडी है Sherni पिचासी इक्यानवे और नीचे नाम लिखा है खुशबू ठाकुर।
और असली नाम? असली नाम है खुशबू ठाकुर। तो बहुत बढ़िया है। तो इसी के साथ चलते हैं। और
मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि मैं पोस्ट कार्ड कहीं भी करती हूँ, मेरा पोस्ट कार्ड होता है, उसके पोस्ट कार्ड आने के बाद में मुझे फ़ोन किया जाता है चीता, और ये है चीता फ़ोन करता है और धमकी देता है कि वीडियो मत बना और तू मेरे बारे में पोस्ट कार्ड में क्यों बोलती है, बहुत ज़्यादा धमकी देते हैं। अगर कुछ अ, कोई भी कुछ भी करता है, मुझे मुझे कुछ भी होता है उसका जिम्मेदार चीता ही होगा। अगर मुझे कुछ भी होता है तो उसका जिम्मेदार चीता होता है।
ये तो बहुत बड़ी बात कह दी, ये तो बहुत बड़ी बात कह दी भाई तने।
नहीं भाई, मुझे धमकी मिलती है तो मैं बोलूँगी, क्योंकि मुझे मैंने ऐसे किसी का कुछ बिगाड़ा नहीं, किसी का कुछ लेके खाया नहीं, मैं किसी से डरती नहीं हूँ।
ठीक है,
ठीक है, तुम्हें कुछ बात करना, कुछ कहना है, हमसे आकर डायरेक्ट बोलो कि क्या बात है। कुछ भी मैंने तुम्हारे साथ में गलत किया, कुछ तुम्हारा पैसा खाया तो मुझसे आके बोलो ना, मेरे सामने पीठ पीछे तो बहुत कुछ कह लिया।
तो भाई हम कहते हैं जीवन एक बार मिला, प्यार तो रहना चाहिए सभी को। और अगर मेरे पॉडकास्ट के बाद में फ़ोन आ जाए तो मेरा नंबर है, तुरंत मेरे पास फ़ोन कर दियो, ठीक है, फिर मेरी जिम्मेदारी है। हाँ तो भाई ठीक है, इसी के साथ चलते हैं और खुशबू ठाकुर को जो एक बार डायलॉग बोल दे अपना।
शेर नहीं कहते।
हाँ शेर नहीं कहते हैं तो भाई इसे फॉलो कर लेना सभी भाई, एकदम ठीक है भाई। इसने एक बात मुझे ऑफ कैमरा बताई कि भाई इसने भी बहुत मेहनत करी है, जो कामयाबी जो नाम उन्हें मिला है तो भाई ने इसे कम मिला है, मेहनत इसकी भी है, काफ़ी मेहनत करी है, तो भाई प्लीज़ फॉलो कर लेना भाई इसे, ये तुम्हारे भाई की रिक्वेस्ट है, कर लो भाई यार।
और फेमस भी तो हुए तो मेरे बदौलत ही हुई है, क्योंकि पहले इनकी इतनी वीडियो नहीं चलती थी। मैं ये भी कह रही हूँ कि पहले नहीं चलती, चली थी एक चली थी वो जो रोटी वाली चली थी, उसके बाद में इतना नहीं चलती।
अच्छा। हम्म। हम्म।
उसके बाद चीता के हम आए उनकी आईडी पे, तब उनकी वीडियो मिलियन पे गई कई सारी।
तो इन्होंने जैसे एक वो चलाया था शेर शेरनी शेर शेरनी, तो जैसे एक चीज़ है कि अब जैसे शेर किसी भी और लड़की को लेके बोल देता है कि शेरनी बोलो, तो आपको दुख होता है इस चीज़ का कि भाई आ, कहीं किसी हद तक वो नाम तुम्हारा था, तुमने चलाया था, और आज कोई और अगर उसे यूज करे तो?
हाँ नहीं नहीं, मुझे उस चीज़ का दुख नहीं होता, मुझे और खुशी होती है कि कम से कम मेरा नाम तो चल रहा है। हाँ मेरे नाम से चल रहा है, मुझे इस बात,
हाँ कि मतलब वही है कि अगर शेरनी अगर एक बार बोला तो वो खुशबू ठाकुर के लिए बोला, और वो अब कोई भी लड़की बोल ले वो घूम फिर के इसके ऊपर ही जाता है।
क्योंकि मुझे पता है ना कि उठा तो मेरे नाम से ही है, मेरे से ही, इसलिए मुझे गर्व है थोड़ा सा कि हाँ कोई भी लड़की बोलती है तो अच्छा लगता है।
हाँ अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया भाई।
हाँ अच्छा लगता है। और मैं वो शेर बोलता था पहले कपड़े फाड़ता था मेरे नाम लेके।
हाँ हाँ, एक वो क्वेश्चन रह गया कि उसने बताया कि शेर ने कि भाई शेरनी धोखा दे के भाग गई, इसलिए मैंने कपड़े फाड़े बहुत ज्यादा अपने।
नहीं ये सब गलत है। आप लोगों ने, उन्होंने रील बनाई थी एक कि INSTAGRAM पे कोई लड़की नहीं आएगी, इस वजह से मैंने उनको मना कर दिया कि मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी, क्योंकि भाई अब मना कर दिया है आपने कि हम INSTAGRAM पे कोई लड़की नहीं आएगी तो मैं फिर दोबारा कैसे जा सकती हूँ।
नहीं, जो जितने वो कपड़े फाड़ रहा था अपने, कह रहा था कि शेरनी धोखा दे के भाग गई इसलिए कपड़े फाड़ रहा हूँ।
हाँ तो वो उन्होंने रील बनाई थी ना, इसी वजह से मैंने मना कर दिया, तो इसी वजह से उन्होंने फिर ऐसी वीडियो बनाने लगे। मैंने उनको मना करा कि मेरे नाम से मतलब इतना ऐस, हाँ अच्छा हाँ उनको मैंने बहुत मना करा तो माने नहीं, बोले कि कोई बात नहीं है, पब्लिक को पागल तो बनाना है, ऐसे बोलते हैं।
हेट मत फैलाओ कि मतलब शेरनी का नाम लेके कपड़े फाड़ रहे हो। कन शेर ने बोला कि पब्लिक को पागल बनाना है।
हाँ हाँ शेर ने बोला कि पब्लिक को दिखाना, पब्लिक को पागल बनाना, पब्लिक थोड़ी देखने आ रही है यहाँ पे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, चल आ जा कोई बात नहीं, हम वीडियो बनाएंगे दोनों लोग, पब्लिक को दिखा रहे हैं ये तो, हम ये बोलता है।
शेर भाई यार, ये तो ये तो कुछ और बात खुल रही है आपकी।
हाँ वो तो ऐसे ही बोलता है। तो मैं तो सामने होता ना तो मैं उनको बोलती तब पता चलता दोनों की।
तो भाई मैं कोशिश करूंगा शेर चीता और शेरनी को एक साथ बिठाने की कि भाई अगर एक बार आ जाए तो एक महापंचायत और सही।
हाँ एक बार जरूर मिला <laughs> बैठाना चाहे शेर को और चीता को। हाँ मुझे
हाँ तो तीनों को भाई एक साथ बिठाएंगे। एक उसने मैक्सी और फाड़ी थी, मैक्सी पहन के फाड़ी थी, अगर आपने रील देखी हो तो क्या कहना चाहोगे उस बारे में?
उस बारे में मैं कहना चाहूँगी बहुत गलत है, बहुत गंदा है ये मैक्सी और ये जो भी फाड़ा पहना बहुत गलत है।
बहुत
ये ऐसा नहीं करना चाहिए उसको। रील बनाना है बहुत तरीके से है, बहुत बहुत ट्रेंड तुम्हें लाना बहुत सारा है, कुछ अपना बनाओ, बट ये जो किया था वो बहुत गंदा लगा, अच्छा नहीं, अच्छी बात नहीं है ये, एक तरफ से सोचा जाए।
नहीं कर मतलब लड़कियों के कपड़े पहन के वो फाड़ने अच्छी बात ना।
हाँ ये अच्छी बात नहीं, पर वो तो सोचता है कि मैं फेमस हो जाऊँ कैसे भी, कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है वो तो।
ठीक है, तो फेम के लिए कुछ भी कर देगा,
हाँ वो ये बोलता है मुझे फेमस होना है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, वो तो बोल, हाँ जी सही हो या गलत हो, बस हमें कुछ भी कर दो, फेमस हो जाऊँ बस, कैसे भी किसी तरीके से भी।
सही हो या गलत हो।
हाँ सर, आपका पह-, शेर का पहले पोस्ट कार्ड हुआ था जो,
हाँ, मैंने जो पहले पॉडकास्ट शेयर कर लिया था,
तो शेर बोल रहा था कि शेरनी की शादी नहीं हुई है, मैं शादी करवाऊंगा, ब्याह मैं करवाऊंगा बोला था।
हाँ बोला था,
तो पहले पोस्ट कार्ड में मेरी शादी नहीं हुई थी, अब दूसरा पोस्ट कार्ड किया तो मेरी शादी भी हो गई। तो ये झूठ है ना, पब्लिक को ये समझना चाहिए कि पहले पोस्ट कार्ड में क्या बोला था कि शे-, शेरनी की शादी नहीं है और शेरनी का ब्याह हम कराएंगे।
हाँ,
पहले मेरी शादी नहीं हुई थी, अब एकदम की शादी भी हो गई, किसी को पता भी नहीं चला।
अगले पॉडकास्ट में शादी कर रहा है भाई,
हाँ अगली पोस्ट कार्ड में बोला कि शादी हो गई, तो यहाँ से पता चलता है ना कि झूठ है ये।
झूठ है। हाँ, जो खुशबू ठाकुर है उसे फॉलो कर लेना सभी भाई, रिक्वेस्ट है, और ऐसे ही प्यार बनाए रहना। जय श्री राम।